और वहाँ का समाचार दिया। फिर बाबा ने विदेश के साइंस वालों की विशेषताओं को देखा और बताया कैसे वो साधनों को आज हमारे लिए अच्छे से अच्छा इन्वेंट कर रहे हैं और रिफाइन कर रहे हैं कि हम उन्हें नई दुनिया में हमारी श्रेष्ठ योग की जो प्रारब्ध है स्वर्ग, उसके राज्य भाग्य की प्राप्ति में सहयोगी बन रहे हैं हमारे लिए। तो फिर बाबा ने हमें हमें हम में भी और उनमें भी देखा वहाँ, और परमात्म ज्ञानी जो साइंटिस्ट लोग हैं वहाँ के विदेश वाले, तो उनको भी देखा, सबकी लगन को देखा कि कैसे वो लगन में मगन है, अपने जो इन्वेंशन कर रहे हैं उसको ज़्यादा अच्छे से अच्छा रिफाइन कैसे करें और हमारे लिए जो हम स्वर्ग में जाने वाले हैं तो उसके लिए कैसे ज़्यादा से ज़्यादा उनको रिफाइन करें ताकि हमें वो सुख दे सकें। तो बाबा ने फिर हमारी लगन को भी देखा और पूछा भी कि जैसे वो सच्चाई सफाई से लगन से लगे हुए हैं, क्या हम भी लगन से लगे हुए हैं अपने पुरुषार्थ में? कभी विघ्न तो नहीं आ जाता है? तो बाबा ने चेक किया इन सब चीजों को कि वो भी सेवाधारी बनकर कैसे लगन से लगे हुए हैं और सच्चाई सफाई से रिफाइन कर रहे हैं, तो हम भी जो पुरुषार्थ कर रहे हैं आगे बढ़ने का, तो उसे भी हमें लगन से लग, करें। ऐसे बाबा की जैसे चाहना महसूस हुई मुरली पढ़ते हुए। और बाबा ने कहा कि भारत में तो तीन प्रकार की आत्माएँ होती हैं, देखी हैं, बनने वाली हैं कि ब्राह्मण सो देवता बनने वाली, प्रजा बनने वाली न, और दूसरी आत्माएँ भक्त आत्माएँ, और तीसरी हमारी राजधानी तैयार करने वाली आत्माएँ। तो बाबा ने सारा देश विदेश का समाचार सुना, देखा और हमें भी बताया। तो आज मुरली से के अनुसार देखते हैं कि क्या चल रहा है देश और विदेश में। बाप दादा ने हमें बाप समान गुण, ज्ञान और शक्तियों का महादान करने वाली आत्माओं, महादानी आत्माओं के प्रति महावाक्य बोले, सुनेंगे विस्तार से। आत्मिक स्थिति में स्थित होते हुए बाप दादा का देश और विदेश का सैर समाचार। सदा बाप समान गुणों का, ज्ञान का, शक्तियों का दान करने वाली महादानी आत्माओं प्रति बाप दादा के उचारे हुए महावाक्य। विदेश की विशेषता। एक तरफ सृष्टि के परिवर्तन करने के स्थूल साधन इन्वेंट करने के निमित्त बनी हुई आत्माएँ, विज्ञानी लोग अपनी इन्वेंशन की सृष्टि के परिवर्तन करने के स्थूल साधन इन्वेंट करने के निमित्त बनी हुई आत्माएँ, विज्ञानी लोग अपने इन्वेंशन की रिफाइनेंस में लगे हुए थे। विज्ञानियों की लगन समय और प्रकृति के तत्वों के ऊपर विजय प्राप्त करने की, सर्व तत्वों को अपने वशीभूत करने की इच्छा में लगे हुए हैं। बाबा कह रहे वो भी लगे हुए हैं कि कैसे हम सर्व तत्वों को और सर्व प्रकृति के तत्वों के ऊपर विजय प्राप्त कर सकें। हर वस्तु को रिफाइन करने में वह अपनी विजय समझते हैं। जैसे कल्प पहले की यादगार में भी रावण राज्य की विशेषता सर्व तत्वों को अपने वशीभूत करना गाया हुआ है। कल्प पहले मौफिक इसी कार्य में विदेशी आत्माएँ लगी हुई हैं। जैसे बाबा हमें याद दिलाते हैं कि कल्प पहले भी तुमने विजय पाई थी हर चीज पर, हम्म, तो बाबा कह रहे सतो प्रधान बनाया था, तो उसमें है साइंस वाले हम योगदान कर रहे हैं। साथ साथ विज्ञानी आत्माएँ आप योग्य आत्माओं के लिए आपके श्रेष्ठ योग की जो प्रारब्ध स्वर्ग के राज्य भाग्य की प्राप्ति होनी है, उस आने वाले राज्य में सर्व सुखों के साधन आप राजयोगी आत्माओं को प्राप्त हों। ऐसे साधन न जानते हुए भी बनाने में खूब व्यस्त हैं। अर्थात आप होवनहार देवताओं के लिए प्रकृति के सतो प्रधान श्रेष्ठ साधनों की इन्वेंशन करने में आपकी ही सेवा में लगे हुए हैं। जैसे आपको करने की एक ही लगन है। बाप द्वारा सर्व प्राप्तियों के लगन में रहते बच्चे, वैसे विदेशी आत्माएँ भी अपने साइंस बल द्वारा सृष्टि को स्वर्ग बनाने के इच्छुक हैं। स्वर्ग अर्थात जहाँ अप्राप्त कोई वस्तु नहीं। आपने कहा ना देवताओं के खजाने में स्वर्ग अर्थात जहाँ अप्राप्त कोई वस्तु नहीं देवताओं के खजाने में। तो इसी कार्य के लगन में लगी हुई आत्माएँ ड्रामा अनुसार निमित्त बन अपना कार्य बहुत अच्छी तरह से कर रही हैं। लेकिन फिर बाबा ने हमारी रिजल्ट देखी, लेकिन आपके लिए ही कर रही हैं। ऐसे आप सबको अनुभव होता है कि यह सब हमारी तैयारियों में लगे हुए हैं, कि हमारे लिए इतने तैयारियाँ कर रहे हैं, कितनी सच्चाई सफाई से सेवा करने वाले हैं। अगर उन्हों को कार्य देखो और लगन देखो तो अनुभव करेंगे सेवा के कार्य में अच्छा ही वफादारी से दिन रात लगे हुए हैं। कितना एकांत में और कितना बिजी रहते हैं एक तरफ, तो सेवाधारी तो एक ही लगन में मगन है, लेकिन आप आत्माएँ जो सर्व सुखों के साधन प्राप्त करने वाली हैं, अंडरलाइन करेंगे, लेकिन आप आत्माएँ जो सर्व सुखों के साधन प्राप्त करने वाली हैं, विश्व के राज्य के अधिकारी बनने वाली हैं, वह इसी लगन में मगन रहती हो।
या विघ्न लगन को अविनाशी बनाने नहीं देते। लगन की अग्नि अविनाशी प्रज्वलित रहती है। बाबा पूछ रहे हैं, वह अभी लगन और अभी विघ्न, कभी अब लगन तेज है तो कभी विघ्न भी आ जाता है। तो विदेश के विज्ञानी आत्माओं में निरंतर अपने कार्य की लगन विशेषता, लगन की विशेषता देखी। तो जो आपके सेवाधारियों में गुण है, वह विश्व का मालिक बनने वाली आत्माओं में भी गुण है ना? बाबा पूछ रहे हैं कि जो गुण आपके सेवाधारियों में है तो वह विश्व का मालिक बनने वाली आत्माओं में भी गुण है ना? अपने आप को चेक करो। दूसरी तरफ विदेश में परमात्म ज्ञानी बच्चों को देख, अब बाबा आज अभी तो दूसरे साइंटिस्ट को देख रहा था, बाबा ने अपने बच्चों को भी देखा जो साइंटिस्ट हैं। तो दूसरी तरफ विदेश में परमात्म ज्ञानी बच्चों को देख, उन्हों भी वर्तमान समय एक ही दृढ़ संकल्प की लगन है, उमंग उत्साह है कि अब जल्दी से जल्दी बाप का संदेश देवे। जो विदेश में है तो बाबा के बच्चे, तो उनके लिए बाबा कह रहे उनमें एक ही उमंग उत्साह है कि अब जल्दी से जल्दी बाप का संदेश देवे। विदेश द्वारा निमित्त बनी हुई विशेष आत्माएं, जिन आत्माओं के अनुभव के आवाज से भारतवासी कुंभकर्ण जागेंगे। जो भारतवासी उन्हें लगेगा कि विदेशी आत्माएं कितना कार्य कर रही हैं, तो बाबा कह रहे विदेश विदेशी आत्माओं के देश द्वारा निमित्त बनी हुई विशेष आत्माओं, जिन आत्माओं के अनुभव के आवाज से भारतवासी कुंभकर्ण जागेंगे, ऐसे निमित्त बनी हुई आत्माओं को बाप के सम्मुख प्रत्यक्ष करें, अर्थात संबंध व संपर्क में लावें। समीप समय की सूचना विदेश द्वारा भारत में फैलावें। बाबा की इच्छा थी तीन कार्य करें। तो ऐसी एक लगन में दृढ़ संकल्प के कंगन में बंधे हुए परमात्म ज्ञानी बच्चों को देखा कि दृढ़ता से कर रखा है कि जो बाबा को कैसे हम भारत में भी और विदेश में भी प्रत्यक्ष करें, उन बच्चों को बाबा देख रहे थे। उन्हों को भी न दिन न रात दोनों समान है, इस लगन में मगन है। वर्तमान समय की लगन में मेजोरिटी विघ्न मुक्त आत्माएं एक दो के स्नेह और सहयोग के धागे में पिरोए हुए माला के मन के अच्छे चमकते हुए नजर आ रहे थे। बाबा देख रहे थे नए व पुराने हर आत्मा में ही एक ही उमंग है कि श्रेष्ठ कार्य में हम भी उंगली थे, कुछ करके दिखावें। और क्या देखा? संदेश पाने वाली आत्माएं, इच्छुक आत्माएं, अर्थात जिज्ञासा वाली आत्माएं थोड़े से समय में शांति और शक्ति की अंजलि प्राप्त कर बहुत खुश होती हैं। तो भले थोड़ी सी देर पाती हैं, थोड़ा सा पाती हैं, लेकिन बहुत खुश होती हैं शांति और शक्ति की अंजलि पाकर। निमित्त बनी हुई आत्माओं को परमात्मा द्वारा, गॉड फादर द्वारा भेजे हुए अलौकिक फरिश्ते अनुभव करते हैं।
थोड़ी सी ली हुई सेवा का भी रिटर्न में भी अपनी खुशी अनुभव करते हैं। भी देने में भी जो ली है सेवा उनको वो रिटर्न देने में भी खुशी अनुभव करते हैं और फौरन रिटर्न करते। थोड़ी सी सेवा का शुक्रिया बहुत मानते हैं। यह वर्तमान समय के परमात्म ज्ञानियों की व निमित्त बनी हुई श्रेष्ठ आत्माओं की इस सेवा के चक्कर में चक्रवर्ती बनने की जो ड्रामा की नूद है, इसी नूद में स्थापना और विनाश के रहस्य का बहुत कनेक्शन है। बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है ये। तो वो कह रहे हैं कि विनाश, इसी नूद में स्थापना और विनाश के रहस्य का बहुत कनेक्शन है। यह थोड़े समय की सेवा देना वह चक्रवर्ती बन अपनी दृष्टि द्वारा, वाणी द्वारा व संपर्क द्वारा व सूक्ष्म शुभ भावना और शुभ कामना के वृत्ति द्वारा अनेक प्रकार के आपकी राजधानी की तैयारी के निमित्त बने हुए सेवाधारी आत्माओं को सेवा के फल में सेवाधारी बनने के कार्य में सर्वश्रेष्ठ आत्मा की नजर द्वारा सब निमित्त बनने वाली आत्माएं ज्ञानी व विज्ञानी प्रसिद्ध हो रही हैं। बाबा कह रहे कहीं ना कहीं उनका फल मिल रहा है कि वह ज्ञानी व आत्मा विज्ञानी आत्माएं प्रसिद्ध हो रही हैं, सब निमित्त बनी हुई आत्माएं। <clears throat> समझा रहस्य को। <clears throat> भारत में तो आपकी भक्त आत्माएं मिलेंगी, लेकिन तीन प्रकार की आत्माएं चाहिए। एक ब्राह्मण सुदेवता बनने वाली और प्रजा बनने वाली, दूसरी आत्माएं, दूसरी भक्त आत्माएं और तीसरी आपकी राजधानी तैयार कर देने वाली आत्माएं। तीन प्रकार की आत्माएं चाहिए। बाबा कह रहे हैं एक ब्राह्मण सो देवता बनने वाली और प्रजा बनने वाली, दूसरी भक्त आत्माएं और तीसरी आपकी राजधानी तैयार कर देने वाली आत्माएं। सेवाधारी सर्व सुखों के साधन और सामग्री तैयार करने के निमित्त बनते हैं और आप प्रारब्ध भोगते हो। ये पांच तत्व और पांच तत्वों द्वारा बनी हुई रिफाइंड चीजें सब आपके सेवा के निमित्त बनेगी। इतना श्रेष्ठ सम्मान स्मृति में रहता है, वह अब तक भी स्मृति विस्मृति के खेल में चल रहे हो? बाबा पूछ रहे हैं, ये सम्मान आपको श्रेष्ठ सम्मान स्मृति में रहता है कि अब तक भी स्मृति विस्मृति के खेल में ही चल रहे हो? स्मृति स्वरूप में से समर्थी स्वरूप बनो। सुना विदेश का समाचार। और भी वर्तमान चक्रवर्ती आत्माओं के चक्कर लगाने का रहस्य है।
जहां जहां परमात्म ज्ञानी आत्माएं ईश्वरीय सेवा स्थान खोलने के निमित्त बनी हैं और आगे भी बनने हैं, क्योंकि जो नूद हो गई ड्रामा में, जो वो भी आगे भी बनने हैं, तो अब के विदेश सेवा स्थान भविष्य में आपके सैर स्थान बनेंगे। जैसे भारत में यादगार स्थान मंदिर है, लेकिन यह द्वापर के बाद है। यादगार मंदिर तो द्वापर के बाद है, इसीलिए विदेशी आत्माओं को भी भविष्य स्थापना में कनेक्शन है कि जहां जहां पैर पड़े बाबा के बच्चों के, बाबा के, तो वहां वहां तो सतयुगी दुनिया में सैर के स्थान बनेंगे। इसलिए विदेशी आत्माओं का भी भविष्य स्थापना में कनेक्शन है। समझा? आज विदेश समाचार सुनाया, फिर भारत का सुनाएंगे। यह सब समाचार सुनने के बाद करना क्या है? तो समाचार तो मैंने सुना दिया, अब उसके बाद करना क्या है? सिर्फ सुनाना है व कुछ करना भी है। ऐसे सर्व साधनों को प्राप्त करने के लिए स्वयं को सदैव विश्व के मालिक बनने योग्य बनाओ। बाबा ने बताया फिर सार कि क्या बनना है, क्या करना है, कैसे सर्व साधनों को प्राप्त करने के लिए स्वयं को सदैव विश्व के मालिक बनने योग्य बनाओ। निरंतर योगी बनना ही योग्य आत्मा बनना है। फिर बाबा ने बताया निरंतर योगी बनना ही योग्य आत्मा बनना है। ऐसे अपने को समझते हो? त्रिपुरुषार्थी बन स्वयं को भी संपन्न बनाओ और निमित्त बने हुए सेवाधारी आत्माओं को भी कार्य में संपन्न बनने की प्रेरणा दो। निमित्त बने हुए सेवाधारी आत्माओं को भी कार्य में संपन्न बनने की प्रेरणा दो, तब विश्व परिवर्तन होगा। त्रिपुरुषार्थी कैसे बनना है? त्रिपुरुषार्थी बन स्वयं को भी संपन्न बनाओ और निमित्त बने हुए सेवाधारी आत्माओं को भी कार्य में संपन्न बनने की प्रेरणा दो, तो तब विश्व परिवर्तन होगा। सदा वरदान लेंगे। सदा लगन द्वारा विघ्न विनाश करने वाले विघ्न विनाशक आत्माओं को सदा अपने दृष्टि और वृत्ति द्वारा भी विश्व सेवा में तत्पर रहने वाली आत्माओं को सदा बाप समान गुणों का, ज्ञान का, शक्तियों का दान करने वाली महादानी रूहानी नजर से वरदान देने वाली आत्माओं को बाप दादा को बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते। हम सदा विघ्न विनाश कराने की लगन देने वाले, बाप समान बनाने वाले, गुणों का, ज्ञान का और शक्तियों से भरपूर करने वाले, वरदान देने वाली रूहानी नजर देने वाले बाप दादा को हम बच्चों की नमस्ते बाबा, नमस्ते, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया।
आप सभी का भी शुक्रिया। थैंक यू बाबा। ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति। एक सेकेंड साइलेंस करके फिर चिंतन करेंगे।
ओम शांति। तो जी सभी हैंड रेस करके अपना चिंतन शुरू करें। आज काफी समय भी है हमारे पास, तो सभी लोग शेयर करें, पार्टिसिपेट भी करें। बाबा ने क्या बोला है? बाबा ने लगन की मगन के लिए बोला है आज। तो बाबा हमारा टेंशन कहाँ दिलाना चाह रहे हैं? कैसी हो हमारी मगन अवस्था? ये कैसा अनुभव होता है जब लगन एक बाबा से जुट जाती है? तो सभी लोग शेयर करें। नमिता सिस्टर आप शेयर कीजिए।
ओम शांति भाई जी। आज बाबा ने कहा कि निरंतर योगी बनना ही योग्य आत्मा बनना है। तो आज बाबा साकार मुरली में वही बताया। बाबा ने कहा कि कोई का जीवन बनाना भी पुरुषार्थ है। तो तीव्र पुरुषार्थी बन स्वयं को भी संपन्न बनाना और निमित्त बन बनकर सेवाधारी आत्माओं को भी कार्य में संपन्न बनना की प्रेरणा भी देना है। तो बाबा ने कहा जब हम साकार में भोजन बनाते हैं, खाते हैं और किसी को खिलाते भी हैं, तो बाबा का याद में रहकर देना है। बा, मतलब बाबा को याद में रहकर भोजन बनाना भी है, खाना भी है और खिलाता खिलाना है। तो हम निरंतर योगी बाबा के योगी बनकर रहेंगे। ओम शांति भाई।
जी बहुत अच्छा शेयर करा आपने। तो बाबा ने बोला निरंतर योगी रहना है, उससे ये योग्य आत्मा बननी है। जी शेयर करें सभी लोग। हाँ जी डॉक्टर रीमा आप शेयर कीजिए।
ओम शांति। आज प्यारे बाप दादा ने देश और विदेश का सैर समाचार बताया। बाबा ने एक कंपैरिजन भी बताया कि किस तरह विदेशी आत्माएँ और विज्ञानी आत्माएँ, उनका क्या कार्य है, इसी समय संगम युग पे चल रहा है, और हम आत्माओं का क्या कार्य है, हम क्या कर रहे हैं। तो बाबा ने कहा कि वो आप लोगों के सुख सुविधाओं के लिए सतयुग में वो जानते नहीं है इस बात को कि ये आगे कार्य आने वाले हैं, लेकिन वो साधन ना जानते हुए भी बनाने में खूब व्यस्त हैं। अर्थात आप होवनहार देवताओं के लिए प्रकृति के जो सतो प्रधान श्रेष्ठ साधन होंगे, जो इन्वेंशन अभी निकल रही है, तो इस सेवा में लगे हुए हैं, एक ही लगन में लगे हुए हैं, कितने कंसंट्रेशन से और कितनी अच्छी अच्छी इन्वेंशन कर रहे हैं। तो बाबा ने कहा अब हम लोगों का हाल कि हम लोग जो विश्व कल्याण के सेवाधारी हैं, तो सेवाधारी हम एक ही लगन में मगन, जैसे सिर्फ बाबा की याद में लगे हुए हैं या फिर अपने अपने विघ्नों में लगे हुए हैं कि विघ्न आते हैं तो लगन हमारी हट जाती है। तो इस तरह बाबा ने कहा कि आप विघ्न मुक्त आत्माएँ बनो, किस तरह बनोगी, तो वो हमें अपने आप को देखना है कि हम उसी तरह लगन में मगन रहते हैं या विघ्न विनाशक अब स्वयं बन रहे हैं। ओम शांति।
जी यादव भाई जी आप भी शेयर कीजिए।
ओम शांति भाई जी। बाबा ने कहा लौकिक परिवार की खुशी में रहो। ओम शांति।
हाँ जी जादव भाई जी आपने अच्छा गौ, वो गौतम भाई आप शेयर कीजिए।
ओम शांति सभी को। बाबा ने आज के मुरली में विदेश की जो सैर है तो उसको कंपेयर कर रहे हैं, विदेश के विदेश में क्या हो रहा है और हम भारत में हम लोग क्या कर रहे हैं, उसको थोड़ा सा कंपेयर किए हैं बाबा कि जैसे कितना वो लोग विदेश में सभी वैज्ञानिक लोग हैं और इन्वेंशन कर रहे हैं, पूरी लगन से लगे हुए हैं, एकांत में बैठ करके एकदम पूरी लगन से करते हैं। तो बाबा उसी को कंपेयर कर रहे हैं कि यहाँ पे हम भारत में क्या कर रहे हैं कि हम लोग जो है योगी आत्माएँ हैं और हम लोग जगे नहीं हैं। तो बाबा ये कह रहे हैं कि वो वाला जो न्यूज़ है यहाँ पे आएँगे तो जो हमारे हम जो यहाँ भारत में लोग सोए हुए हैं वो हम लोग जागे हैं, ये बाबा कह रहे हैं। और कि उसी तरह से हम अपने लगन में मगन रहें जैसे वो लोग कर रहे हैं और कैसे हम लोग की चीज़ वो लोग अडप्ट कर रहे हैं, तो ये सब बताया है। और बाबा ने कहा है कि हम लोग जो है विश्व महाराजन बनने वाले हैं, विश्व के वाले हैं। तो उसके लिए बाबा ने कहा कि तीन आ, तीन प्रकार की आत्माएं चाहिए। एक ब्राह्मण सो देवता बनने वाली और जो और प्रजा बनाने वाली, दूसरा है भक्त आत्माएं, और तीसरी जो है जो हमारी जो राजधानी तैयार करने वाली आत्माएं हैं होंगी, उसके बारे में बाबा ने कहा। तो बाबा कह रहे हैं कि जो है हम जो है सारे सा, साधन करके स्वयं को विश्व के मालिक बनाने योग योग बने, विश्व मालिक बनने के योग बने। और इसके लिए बाबा ने कहा कि क्या है कि उसको निरंतर योगी बन बनेंगे तो बनना ही योग आत्मा बनना है, मतलब विश्व महाजा महाराजन बनना है तो निरंतर योगी बने। ओम शांति।
जी थैंक यू। जी अरुणा सिस्टर आप शेयर कीजिए।
ओम शांति। पहला तो धन्यवाद है जगदम्बा बाबा उनका, उन्होंने इतना आत्मा आत्मा की प्योरिटी बढ़ रही है कि जैसे दो पॉइंट लिखने से ही धारणा हो रही है। तो आज के मुरली से भी ये होता है कि बाबा ने कहा है कि उनको मालूम भी नहीं, जैसे रीमा दीदी ने कहा है कि उनको मालूम नहीं है, लेकिन वो ल- कार्य में अपने लगन में मगन हो रही है। तो आपने तो मालूम है तो आप कितने विश्व राज्य की तैयारी करनी चाहिए, योगी निरंतर योगी बनना चाहिए। और एक अ, ऐसा अनुभव है कि बाबा मिलन के टाइम में जब मैं आत्मा बैठ रही थी कि ये अ, सुन रही थी, तो मेरा बच्चा आया और बोला कि ये तो बंद कर सकते हैं आप? हाँ कर सकते हैं, हाँ जी मैं बोले, और मैं मोबाइल बंद कर दिया। तो क्या हुआ, उन्होंने कहा कि आप नाराज तो नहीं है? तो नहीं, अरे बाबा तो इतना प्यार प्यार करते हैं, बाबा तो आप भी प्यार करते हैं, लेकिन बंद होने के बाद नाराज क्यों नहीं? तो मैं मैं आत्मा बोले कि नाराज ये तो राजयोगी है, नाराजयोगी नहीं है। राजयोगी का शिक्षण चल रहा है, नाराज की नाराज की प्रश्न भी नहीं है उठता। तो बहुत अच्छा लगा मुझे, मैं आत्मा को भी कि मेरा भी मन में ये प्रश्न चल रहा था कि मैं नाराज हुए मैं क्यों, और मैं मेरा मेरा जो कार्य चल रहा है कर्म वो मना विरुद्ध हो रहा है मुझे, तो इसलिए मैं नाराज हो रहा है। तो ये प्रश्न का उत्तर देने के लिए आप नाराज होते गए देखने के लिए मैं आए थे, तो बंद किया तो ठीक है, नाराज नहीं होना चाहिए। तो मेरा प्रश्न जो होता उसका उत्तर मिल गया कि नाराज होना नहीं चाहिए। तो आपने सिखाया तो बहुत बाबा का भी धन्यवाद बोले। तो एक मिनट भी तो आपने भी बोला कि नहीं नहीं चलो करो, तो इतना समय मैं लिया है, लेकिन धन्यवाद बाबा को। तो ये सीखने के लिए कि म- म- बाबा ने भी कहा ना, बाबा मिलन के शक्ति यूज करनी चाहिए समय पर। तो समय पर मैं शांत रहकर ये राजयोग की शिक्षण चल रहा है बोलो तो उनका भी ये प्रभाव मिल गया, वो प्रेरणा मिल रही है, तो खुशी हो रही है। तो बहुत अच्छा लगा। ओम शांति। मेरी आत्मा में ये स्थिति समय पर यूज हुई। शुक्रिया बाबा। ओम शांति।
जी, बहुत अच्छा एक्सपीरियंस शेयर करा आपने। तो जो हम लोग तो राज को जानने वाले हैं तो नाराज कैसे हो सकते हैं। बाबा ने राज बना दिया, राजयोगी बना दिया। Thank you. जी गायत्री सिस्टर।
मैं ऐसे भी बोला कि मन मन में तो मैं मधुबन में पहुँचे, वो डायमंड हॉल में है, तो मुझे तो खुशी हो रही है।
हाँ जी। जी।
मुझे क्या नहीं है, ये तो साधन है, ये कभी भी जा सकता है ये साधन।
हाँ जी।
ओम शांति। बहुत हुआ तो दो मिनट में बोला, लेकिन बहुत अच्छा हुआ। ओम शांति।
जी, पास हो गए आप पेपर में। जी गायत्री सिस्टर आप शेयर।
ओम शांति। आज बाबा ने देश विदेश की सैर समाचार में बताया कि विज्ञानी जो आत्माएँ हैं वो हमारे लिए राज्य के सुख प्रदान करने के साधन जुटा रहे हैं और उसमें दिल जान से जुटे पड़े हैं। तो बाबा हमसे पूछते हैं कि क्या तुम आत्माएँ अपने विघ्न को मिटाने में लगन से जुटी हुई हो, अविनाशी रतन बन रही हो? इस लगन की अगन के लिए तुम्हें ऐसी प्रज्वलित करनी पड़ेगी, अविनाशी ज्वाला प्रज्वलित करनी पड़ेगी। वो क्या तुम्हारे में आ गई है? वो कैसे प्रज्वलित होगी? परमात्मा की अलौकिक फरिश्ते बनकर प्रज्वलित होगी। बाबा ने कहा तीन तरह की आत्माएँ हैं, ब्राह्मण सो आत्माएँ बनने वाली, भक्त बनाने वाली या प्रजा बनाने वाली, और तीसरी राजधानी तैयार करने वाली। और हम तो ब्राह्मण सो आत्माएँ हैं, हमें खुद को तैयार करके प्रजा भी बनानी है और आगे भक्तों को, भक्तों के लिए भी हमें एक सोर्स बनाना है। ऐसा स्मृति स्वरूप, समर्थी स्वरूप बनेंगे तभी हम बाप का नाम बाला कर सकेंगे। और बाबा जो चाहते हैं कि हम निरंतर योगी बनकर योग्य आत्माएँ बन जाएँ, वो हम तभी बन सकते हैं जब हम स्वयं को विघ्न विनाशक बनाकर दृष्टि वृत्ति से विश्व सेवाधारी बने और गुण ज्ञान शक्तियों का दान देकर बाप समान महादानी बने। ये संकल्प हमारे अंदर आएँगे तो हम सदैव बाप के कार्य को पूरा करने में समर्थ हो सकेंगे। जैसे वो लगे पड़े हैं, विज्ञानी लोग लगे पड़े हैं, वैसे हमें योगी लोगों को भी उसी तरह लग जाना चाहिए। ओम शांति।
जी, एक बाप की लगन में मगन हो जाएँगे तो सब कार्य हुए ही पड़े हैं। बाबा ने तो पूरी तैयारी करा दी है हमारे लिए, हमारे लिए तो बाबा ने कराई है तैयारी, चाहे किन्हीं को भी निमित्त बनाया। तो बस हमें भी ऐसे लगन की अग्नि में मगन हो जाना है। जी प्रिंसी सिस्टर आप शेयर करें।
ओम शांति जी, गुड मॉर्निंग सभी को। मेरा एक प्रश्न है भाई जी, पूछूँ?
हाँ जी, हाँ जी, पूछिए ना।
ये लाइन मुझे समझ में नहीं आई। बाबा ने यहाँ पर कहा है कि लास्ट थर्ड फोर्थ लाइन है, फिफ्थ सिक्स लाइन है, वन सेवेंटी सिक्स पेज पर। यह वर्तमान समय के परमात्मा ज्ञानियों की वह निमित्त बनी हुई श्रेष्ठ आत्माओं की इस सेवा के चक्कर में चक्रवर्ती गन-, बनने की वह ड्रामा की नूंध है।
इस नूंत में स्थापना और विनाश के रहस्य का बहुत कनेक्शन है। यहाँ दो बातें नहीं समझ में आई। एक तो बाबा कह रहे परमात्मा ज्ञानी है, वह निमित्त बनी हुई श्रेष्ठ आत्मा है। क्या ये दोनों एक हैं या अलग अलग हैं? मतलब मुझे तो लगता है ये एक आत्मा है, एक एक ही आत्माओं की बाबा बात कर रहे हैं। और दूसरी बाबा जी यहाँ कहा है कि वो उनकी नूंद है स्थापना और विनाश का, ये इसका कनेक्शन है। ये मुझे नहीं, नहीं समझ में आया कैसे बाबा उसको क्या कहना चाह रहे हैं यहाँ पर। ओम शांति जी।
जी, कोई शेयर करेगा?
स्थापना और उसका तो बाबा यही कह रहे हैं कि वही विज्ञानी आत्माएं स्थापना के लिए हमारा सामान तैयार कर रही हैं और वही विज्ञानी आत्माएं वहां वो बना के, बम बना के विनाश का काम कर रही हैं। तो नोंद है कि उन्हीं लोगों ने जो काम करना है, उन्हीं लोगों ने स्थापना का काम करना है, उन्हीं लोगों ने विनाश का काम करना है। और यहाँ पे हमने क्या करना है, हम लोग जो योगी आत्माएं हैं, हम योगी आत्माएं एक तरफ योग लगाकर अपने विकारों का नाश कर रही हैं, अपने पुराने संस्कारों का नाश कर रही हैं, और दूसरी तरफ अपने नए संस्कार, सोलह कला संपूर्ण संपूर्ण निर्विकारी जो हमारे अच्छे संस्कार हैं उनको वो कर रही हैं। योगी आत्माओं को भी विनाश और स्थापना दोनों करनी है, और जो विज्ञानी आत्मा है वो भी विनाश और वो दोनों कर रही हैं। मैंने तो यही मतलब निकाला। ओम शांति।
ओम शांति भाई।
हाँ जी, आप बोलिए आशा जी सिस्टर।
हम जो हम योग लगा रहे हैं और अपने विकर्म विनाश कर रहे हैं, तो विकर्म विनाश कर रहे हैं और हमारे जब विकार खत्म हो रहे हैं तो उसके साथ में हमारे नए सतयुगी संस्कार भी स्थापन हो रहे हैं। तो इस तरह से हम विनाश और स्थापना कर रहे हैं। और जो साइंस की सत्ता है वो लोग अपने हमारे सुख के लिए जो साधन जमा कर रहे हैं वो उसके लिए एकदम निरंतर, एकदम ध्यान से, जिसे कहते हैं कि एकदम लगन से वो लगे हुए हैं और वो जो भी तैयारी कर रहे हैं वो हमारे लिए ही कर रहे हैं, आगे के भविष्य के लिए। तो वो जो कर रहे हैं वो स्थापना के लिए कर रहे हैं और हम अपने विकर्म विनाश करके जो हमारे वाइब्रेशन इस विश्व में फैल रहे हैं, वायुमंडल में फैल रहे हैं, इससे ये जो हम सतयुगी संस्कार धारण कर रहे हैं वो संस्कार का भी वाइब्रेशन फैल रहा है, फैल रहा है और विकर्म जो विनाश हो रहे हैं उसका वाइब्रेशन भी फैल रहा है। और हमारे साथ में वो जो कहते हैं ना कि तेरे चढ़ती कला तेरे भाले सर्व का भला, तो जब हमारी चढ़ती कला हो रही है तो विश्व में भी चढ़ती कला आ रही है और उनके भी हमारे वाइब्रेशन द्वारा विकर्म विनाश हो रहे हैं। और वो भी न चाहते हुए भी, न जानते हुए भी कुछ तो सोच रहे हैं कि इनका कुछ तो बदली हो रहा है, क्या हो रहा है। इस तरह से स्थापना और विनाश का कार्य चल रहा है। ओम शांति।
जी, तो दोनों कार्य साथ साथ हो रहे हैं, स्थापना भी हो रही है, एडवांस पार्टी भी कार्य कर रही है ना, साथ साथ ही तो वो स्थापना भी हो रही है। बाबा ने दादियों को निमित्त बनाया, फिर वो एडवांस पार्टी में चले गए, तो स्थापना भी हो रही है और विनाश भी साथ साथ हो रहा है। जी, सावित्री सिस्टर आप शेयर करें।
ओम शांति। तो बहन ने ठीक बताया भी, एक स्थूल पांच तत्वों का कार्य विज्ञान करते हैं और हम अपनी आत्मा जो बाबा ने हमें स्मृति दिलाई कि तुम एक आत्मा हो, जो उसका जो हमें जो हम ढलती कला में आए थे, अब हम चढ़ती कला में जा रहे हैं, तो इसकी स्थापना कर रहे हैं। तो यहाँ पर पांच तत्व और पांच तत्वों से बनी रिफाइन, बाबा ने पहले ही बोला है चीजें सब आपकी सेवा के निमित्त बनेंगी। तो यहाँ पर बाबा ने इससे आगे ये भी बताया कि श्रेष्ठ समान स्मृति में रहता है वह अब तक की स्मृति भी, भी स्मृति का खेल में चल रहे हो। तो ये दोनों खेल चल रहे हैं। इन दोनों खेलों में बाबा ने यहाँ वरदान दिया कि स्मृति स्वरूप से समर्थी स्वरूप बनो। तो ये बनना है जो अभी बहन ने नोंद, ये नोंद हो रही है, हम सब की ये नोंद हो रही है इस कार्य में जो बाबा हमारे से करवाना चाह रहा है, इसकी नोंद हो रही है। तो बाबा ने इससे पहले पहले बोला कि सेवाधारी सर्व सुखों के साधन और सामग्री तैयार करने के निमित्त बनते हैं। तो निमित्त भी बाबा हमें ही बनाता है और स्मृति भी स्मृति का खेल जो चल रहा है, इस इस खेल से जब हम विजय प्राप्त करते हैं तो ये हम सब का वर्तमान जो चक्र चक्रवर्ती आत्माओं के चक्कर लगाने का रहस्य। तो यहाँ पर बाबा ने बोला जहां जहां परमात्मा ज्ञानी आत्माएं ईश्वर सेवा स्थान खोलने के निमित्त बनी है और आगे भी बनने हैं, ये भी नोंद है। अब के विदेश स्थान भविष्य में आपके सैर स्थान बनेंगे। तो ये भारत की जो यादगार बाबा ने मंदिर की बताई द्वापर के बाद, और विदेशी आत्माओं की जो विदेशी आत्माओं के जो भविष्य की स्थापना में बाबा ने सैर की। तो ये हम इन दोनों का कॉन्ट्रैक्ट से अगर हम यहाँ पर सर्व साधनों को प्राप्त करने के लिए स्वयं को भी सदैव विश्व के मालिक बनने योग्य बनाते हैं, तो यहाँ पर हमारा निरंतर योगी ही बनना ही योग्य आत्मा बनना है। तो यहाँ पर हम जब ये योग्य आत्मा बनते हैं तो यहाँ पर हम तीव्र पुरुषार्थी बन करके स्वयं को भी संपन्न बनाते हैं और निमित्त बनने सेवाधारी आत्माओं को भी कार्य में संपन्न बनाने की प्रेरणा देते हैं। बाबा ने इसी को विषय परिवर्तन कहा। ये दोनों जो कॉन्ट्रैक्ट चले हैं साइंस का और हमारी आत्मा के अंदर का, यही हमारे विश्व का परिवर्तन कराएगी। इस परिवर्तन द्वारा हम परिवर्तन होंगे। ओम शांति।
जी thank you Savitri sister. Princy sister अब क्लियर हुआ होगा आपको, आई होप काफी।
जी, तो चक्रवर्ती की भी बात शेयर करी ना जैसे सावित्री सिस्टर ने, तो जो भी आत्माएँ जा रहे हैं तो वही अभी जिस स्थान पर जाके स्थापना का कार्य कर रहे हैं वहां पर वो सैर का भी स्थान होगा सतयुग में हमारा। जी भोपाल भाई जी, आप शेयर कीजिए।
ओम शांति। अ, जो अभी सिस्टर ने पूछा था और सभी दीदियों ने बताया भी, इस बारे में थोड़ा सा चिंतन ये कि जैसे बाबा ने भी क्या किया पहले कि पहले बाबा ने कुछ बच्चों को चुना, उसमें हमारे दादियां हैं, तो फिर बाबा ने जैसे जैसे <clears throat> पहले बच्चों को प्रत्यक्ष किया, फिर वही जो दादियां अपने आज संपन्न स्टेज में पहुंची, तो जैसे दादियां का रोल जैसे बाबा की तरह वो पीछे हो गए और जो दूसरे बच्चों को आगे करने के निमित्त बने। इसमें बाबा ने एक तो लाइन कही है कि जो श्रेष्ठ आत्माओं की नज़र जब ऐसे सेवाधारी पर पड़ती है तो क्या होते हैं, वो सेवाधारी प्रत्यक्ष हो जाते हैं। जैसे बाबा की नज़र दादियों पर, आदि रत्नों पर पड़ी तो वो प्रत्यक्ष हुए। फिर उनकी नज़र, क्योंकि जैसे ना कैस्केड है, ये एक से दूसरा दूसरा ऐसे कल्प वृक्ष बन रहा है पूरा। तो वैसे बाबा कह रहे हैं कि बड़ा गहन रस, तो उस तरह से हमें भी एक आती है कि जैसे जैसे हमारी स्टेज एडवांस में जा रही है, आगे की तरफ जा रही है, तो हमारा काम भी हम बाबा ने कहा कि दृष्टि वृत्ति वाणी द्वारा तो हम भी ऐसी आत्माओं को प्रत्यक्ष करने के निमित्त बने। तो बाबा ने दूसरा जो रहस्य बताया कि जो बाबा कहते हैं कि जहाँ बाबा आता है भारत का विनाशी खंड है, उसी तरह से बाबा ने कहा कि विदेश में भी क्या है, जो जो बाबा के स्थान है वो बाबा कहते हैं सैरगाह बनेंगे, मतलब वो भी वहां पर प्रत्यक्ष रहेंगे, पानी में मुझे लगता है पूर्ण रूप से डूबेंगे नहीं, तभी वो सेवा स्थान वहाँ के सैर बनने के स्थान बन जाएंगे। ओम शांति।
जी शिव शक्ति आप शेयर कीजिए।
ओम शांति। बाबा ने यहाँ परमात्म ज्ञानी आत्माओं को ही विशेष आत्माओं की संज्ञा दी है, क्योंकि हम बच्चों ने बाबा के ज्ञान को अपने अंदर समाकर और फैलाकर दूसरों को भी आप समान बना, बाप समान बनाकर हीरो पार्ट प्ले करना है। और उनको विज्ञानी आत्माओं को बाबा ने सेवाधारियों की संज्ञा दी है कि वो हम आत्माओं के सेवाधारी बनकर हमारे लिए सारी तैयारियां कर रहे हैं। ओम शांति। शुक्रिया बाबा।
जी बहुत अच्छा। तो हमारे पास लास्ट दो तीन मिनट है, कोई और लास्ट पॉइंट भी शेयर करना चाहे तो करें। जी
ओम शांति। बाबा कहते हैं कि जैसे साधन वाले जो है वो अपनी लगन में मगन है, संदेश देने वाले भी है, वैसे साधना वाले जो बच्चे हैं, जो अंदर की निरंतरता जो है, स्वयं की याद या बाप की याद या ड्रामा की याद या विश्व आत्माओं प्रति शुभ भावना शुभकामना की जो हमारी लगन है उसको हमें बढ़ाना है। तो यही निरंतर योगी बनना है। ओम शांति।
तो यहाँ पर हमें जो भैया ने अभी बताया, तो हर पल हमें क्या करना है, स्मृति स्वरूप और समर्थ आत्मा हूं मैं, ये हमें समझ कर चलना, क्योंकि इस समर्थ जीवन मतलब अर्थात जो सुख में हमारा जो ये श्रेष्ठ सफलता संपन्न अलौकिक जीवन का जो आधार है, तो इस ज्ञान का सार का सार भी यही है। आधार मतलब एक शब्द स्मृति, तो सारे ड्रामा का खेल है भी स्मृति और स्मृति का। बाबा ने पहले ही बोला है कि इस समय जो स्मृति का खेल चल रहा है, तो बाप दादा जो हम ब्राह्मण आत्माओं को परिवर्तन किस आधार पर किया, सिर्फ स्मृति दिलाई ना बाबा ने कि आप एक आत्मा हो। तो इस स्मृति से कितना अलौकिक परिवर्तन हम सब आत्माओं में आ रहा है, और हम कुछ मतलब बदल भी बदल करके जो हमने ये बीज अपने अंदर स्मृति में लिया है, जिस बीज से ये हमारी वृत्ति दृष्टि कृति सारी स्थिति ही बदल गई है। तो इसीलिए तो गाते हैं जैसी स्मृति वैसी स्थिति, फाउंडेशन स्मृति। तो फाउंडेशन है तो परिवर्तन भी है। तो बाबा ने बोला कि इस स्मृति से ही संसार बदल जाता है, तो ईश्वरीय संसार कितना प्यारा है। तो ये हमारा सारा सारी जो हम आत्माएं हैं, तो ये स्वरूप बन करके ही हमने ये खेल खेलना है। ओम शांति।
जी, बहुत अच्छा शेयर किया सावित्री सिस्टर। बाबा ने हमेशा हमें बोला है कि खेल ही स्मृति स्मृति का, तो सारे ज्ञान का सार स्मृति और स्मृति, स्मृति से ही हम बाप समान बनेंगे जो बाबा ने जगाई आगे। तो सभी का काफी धन्यवाद, काफी अच्छा डिटेल डिस्कशन रहा हम सभी का। अभी हम आगे बढ़ते हैं पोल की तरफ, तो सभी लोग पोल लॉक कीजिएगा। फिर ममता सिस्टर आप हमें योग भी कराइएगा और होमवर्क भी दीजिएगा।
भाई जी पोल तो आया ही नहीं हमारे पास।
जी ममता सिस्टर, आप सुन पा रहे हैं?
हाँ जी, हाँ जी भाई जी।
जी जी, आप होमवर्क भी दीजिए और फिर योग भी कराइएगा दो मिनट।
एक मिनट में बा एक शेयर करना चाह रही थी, एक सेकंड का।
जी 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 प्लीज।
अ, जो विदेश वाली आत्माएँ हैं वो हम इस जब से जूम ग्रुप से जुड़े हैं तो हम तब भी उनके संपर्क में भी आए हैं, मिलना भी हुआ इसके थ्रू ही हमसे हमें। अ, वैसे तो हम नहीं मिल पाते थे कभी भी, जैसे अभी बहुत सारी आत्माएँ जुड़ी हुई है ना हमारे साथ विदेश से ही, अ, ग्रुप के जरिए, जूम के जरिए, तो पर्सनली भी मिलना हुआ मधुबन में एक दो आत्माओं से। तो तब अ, जब हम इनका चिंतन सुनते हैं ना कि कैसे चिंतन करते हैं, और वो बताते हैं कि हमें यहाँ पे कोई सेंटर नहीं है, हम दूर दूर जाते हैं। तो आज जब विदेश की अ, सैर की तो वो बात अच्छी लग, अ, सुन, समझ आ रही थी कि जब हम यहाँ गीता पाठशालाओं में यहाँ कहीं भी जाते हैं, जब इनका चिंतन सुनते थे तो हमें लगता था कि हम इतना चिंतन नहीं कर पाते, जबकि इनके पास कोई साधन नहीं है कि कोई सेंटर नहीं है, कोई अ, मतलब वो फोन से ही या उनसे ही सुनकर वो जुड़े भी हैं और इतना अच्छा चिंतन भी करते हैं। तो हम यहाँ क्लासों में और जहाँ भी हमें मौका मिलता था हम सुनाते थे कि विदेश वालों में कितनी लगन है और कितना मतलब वो चिंतन करते हैं, जितना हम अभी हमें सारे साधन प्राप्त होते हुए भी हम नहीं करते हैं, मतलब हमारी वो लगन नहीं है जितनी उनकी लगन है, है तो ये बात कल विदेश के समाचार में याद आ रही थी तो शेयर की इसीलिए। और मिलना भी इसी थ्रू हुआ, विद- अ, जैसे बेहद से जुड़ना भी हुआ हमारा। वैसे तो हम यहाँ यहीं के ही होके रह जाते, जूम से जुड़े तो हमारा अ, सभी आत्माओं से मिलना हुआ बेहद में। धन- धन्यवाद है बाबा का। और यही होमवर्क लेंगे आज हम कि जैसे बाबा ने नशा चढ़ाया आज एक इसमें कि आप विश्व के मालिक बनने वाले हो, और जो साइंस वाले वो आपके लिए ही कर रहे हैं इतनी मेहनत इतनी लगन से, वो भी तो इसी लगन को हम चेक करते रहेंगे। तो आज इस लगन में ही मगन रहेंगे, नशे को भी चढ़ाते रहेंगे जो बाबा हमें चढ़ाना चाह रहा था कि कितने तुम विश्व के मालिक बनने वाले हो। तो क्या आपकी लगन है जो जितनी साइंस वालों की है? तो अपनी लगन को चेक करते रहेंगे और स्मृति दिलाते रहेंगे अपने आप को ही। जहाँ हमारी लगन थोड़ी कम हो चेक करेंगे तो हमें पता भी चलेगा, तो हम उस पे ही काम करेंगे आज, और बार बार चेक करके उसको लगन को बढ़ाने का, निरंतर योग में रहने का अभ्यास करते रहेंगे। इसी पे ही योग करेंगे, आत्मिक स्थिति में स्थित होंगे, मस्तक मणि को देखते हुए कि मैं लगन में मगन आत्मा मैं निर्विघ्न आत्मा बाबा के पास सूक्ष्म वतन चलेंगे। बाप दादा सामने। बाप दादा को कहें कि बाबा हमें पूरे विश्व की सेवा करनी है, जो आपसे गुण शक्तियां वरदान मिले वो हमें सभी को बांटने हैं। तो बाबा हमारी शुभ इच्छा समझ सुनकर देखें बाबा के साथ मम्मा, दीदी, दादियां सभी, हम सभी को लेकर बाबा ग्लोब के ऊपर खड़े हो गए। हम सभी बाबा के साथ बाबा से मिली हुई शक्तियां, गुण, विशेषताएं, बाबा का प्यार जिसे हम सभी में बांट रहे हैं, सभी को शिव संदेश दे रहे हैं। बाबा हमें निमित्त बना रहा है, हम सभी को संदेश दे रहे हैं कि आ जाओ, मिल लो आए हुए भगवान से जो ब्रह्मा तन में आए हैं। सभी पालो, जो पाना हो पालो, ये घड़ी है वो सब कुछ पाने की कि बाबा हमें दृष्टि देते जा रहे हैं और हमारी भी दृष्टि वृत्ति से, वाणी से सभी को सुख मिल रहा है, शांति मिल रही है, आनंद मिल रहा है, सभी भरपूर हो रहे हैं। सभी तक शिव संदेश पहुंच गया है। सबकी नजरें ऊपर की ओर, सब ये संदेश लेकर खुश हो रहे हैं और अपने अपने सेंटरों पर जा रहे हैं। सभी को शिव संदेश देते हुए बाबा के साथ फिर से सूक्ष्म वतन में बाबा का दिल से धन्यवाद करें। शुक्रिया मेरे बाबा, शुक्रिया ये सेवा लेने के लिए, शुक्रिया। और आप सबका भी शुक्रिया योग में और सहयोग देने के लिए। शुक्रिया बाबा, आ जाए अपने स्थूल शरीर में और इसी से एक लगन में मगन कि हमें ही बाबा को प्रत्यक्ष करना है, हमें ही बाबा को प्रत्यक्ष करना है। ओम शांति। Thank you Baba, thank you सभी का स्कूल में जुड़ने के लिए।
थैंक यू आप सभी का। थैंक यू ममता सिस्टर योग कराने के लिए भी और मुरली पढ़ने के लिए भी। तो आप सबका धन्यवाद। Have a great day.
शुक्रिया।
ओम शांति।
ओम
ओम शांति।
ओम शांति।
ओम शांति। गुड मॉर्निंग। शुक्रिया बाबा। ओम
शुक्रिया सभी योगी आत्माएं।
ओम शांति। Good morning.